हाय फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है हमारा Fish Preservation And Processing यानी मछली का परीक्षण। तो फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने pisciculture की बहुत सारी वीडियोस अपलोड की हैं, अगर आप लोगों ने नहीं देखी हैं, आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट लिंक मिलेगा, वहां से आप जाकर देख सकते हैं सारी वीडियोस को। तो आइए स्टार्ट करते हैं मछलियों का परीक्षण। तो पकड़ी गई मछलियों का परीक्षण मत्स्यिकी का महत्वपूर्ण अंग माना गया है। जो मछलियां हम पकड़ते हैं उनका परीक्षण करना फिश कल्चर का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है। यदि मछलियों को पकड़कर अगर उनका उचित परीक्षण नहीं किया गया तो मछलियां सड़ गलकर नष्ट हो जाएंगी तथा उनका पकड़ना निरर्थक रहेगा। अगर हमने उनका परीक्षण नहीं किया तो वो सड़ गल जाएंगी और हमें उनके पकड़ने से कोई प्रॉफिट नहीं होगा। प्रायः मछली पकड़ने के फॉर्म तथा अन्य स्थान मछली बाजार से दूर होते हैं, जिससे मछलियां बाजार तक पहुंचने तक सड़कर विघटित होने लगती हैं। इसके अतिरिक्त बाजार में भी उनकी बिक्री में समय लगता है, जिससे उनका परीक्षण आवश्यक हो जाता है। जहां पकड़ी गई मछलियों की संख्या खपत से अधिक होती है, वहां भविष्य में उपयोग हेतु उनका परीक्षण किया जाता है। मतलब जहां पर ज़्यादा मछलियों की ज़रूरत नहीं होती है वहां पर उतनी ही मछलियां पकड़ी जाती हैं जितनी मछलियों की ज़रूरत हो, क्योंकि मांस बहुत जल्दी सड़ता है, इसीलिए उनका परीक्षण करना आवश्यक होता है। मछलियों का परीक्षण इस दृष्टि से किया जाता है कि उनके मांस को पोषकीय तत्व तथा स्वाद, गंध, पाचनीय गुण आदि कम से कम नष्ट हो सकें तथा वे लंबे समय तक ताजी बनी रहें। तो फ्रेंड्स, ये हमारा फिश कल्चर होता है। इसमें अब हम बात करेंगे method of preservation की, यानी परीक्षण की विधियों की। तो फ्रेंड्स, जो मछलियां होती हैं उनका हम परीक्षण कैसे कैसे कर सकते हैं, कौन कौन से टाइप से कर सकते हैं, आइए देखते हैं। मछलियों को कम तथा लंबे समय दोनों प्रकार से परिरक्षित किया जा सकता है। फर्स्ट है हमारा preservation for short duration and second है हमारा preservation for long duration. Two type से हम इन्हें सुरक्षित रख सकते हैं। तो आइए देखते हैं सबसे पहले प्रिजर्वेशन फॉर शॉर्ट ड्यूरेशन। कालीन परीक्षण। पकड़ी गई मछलियों को कुचली हुई बर्फ में रखकर तुरंत बाजार में बिकने के लिए बाजार ले जाया जाता है। बर्फ में जो टेम्परेचर रहता है, हमारा ताप रहता है, वो रहता है 0.4 डिग्री सेंटीग्रेड, जिस पर जीवाणु की लेग फेज बढ़ने से सूक्ष्म जीवीय प्रक्रियाएं मंद हो जाती हैं। अब हमारी लेग फेज क्या होती है? तो फ्रेंड्स, जो हमारा मांस होता है, यानी हमारी फिश का जो मांस निकलता है उसको हम खाते हैं और उसमें बैक्टीरिया बहुत जल्दी लगते हैं। तो बैक्टीरिया को नियंत्रित करने के लिए हम उसे बर्फ़ में रखते हैं। अब बर्फ़ में रखने के बाद उसमें क्या होता है, ठंडेपन से उसमें लेग फेज आ जाती है, जीवाणुओं की लेग फेज। लेग फेज क्या होती है? लेग फेज बैक्टीरिया के जीवन चक्र की वह अवधि होती है जिसमें जीवन चक्र में गुणन मंद हो जाता है, मतलब का डिवीजन होता है वो बहुत धीरे हो जाता है, जिससे मांस सड़ने में समय लगता है और इतने टाइम में हमारा जो मछली का मांस होता है वो मार्केट में बिक जाता है। इसके बाद ट्रॉपिकल क्षेत्रों में ताप 27 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, जिस पर एटीपी बहुत तेजी से विघटित होने लगता है। ज़्यादा ताप होता है जिससे एटीपी बहुत तेजी से विघटित होने लगता है। तो तो ये था हमारा प्रिजर्वेशन फॉर शॉर्ट ड्यूरेशन। इसके बाद हम स्टडी करेंगे प्रिजर्वेशन फॉर लॉन्ग ड्यूरेशन, मतलब लंबे समय के लिए हम इसको कैसे सेव रख सकते हैं। तो फर्स्ट है हम क्लीनिंग करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, मछलियों की क्लीनिंग करते हैं। मछलियों को ठंडे जल में भली भांति धोया जाता है। तो फर्स्ट होता है हमारा क्लीनिंग। मछलियों को ठंडे जल में भली भांति धोया जाता है जिसमें बैक्टीरिया, रक्त, लसलापन, मल की कीचड़ आदि दूर हो जाएं। तो फर्स्ट था हमारा क्लीनिंग, जिसमें हमने फिश को किया साफ। उसके बाद आता है हमारा गटिंग यानी आंत्र विच्छेदन। सफाई करने के पश्चात मछलियों के बीच से कई टुकड़े में काटकर उसके आंतरिक अंगों को निकालकर अलग कर देते हैं। मतलब जो फिश हमारी खाने लायक होती है उसे अलग कर दिया जाता है और उसके जो वेस्ट पार्ट होते हैं उन्हें निकाल कर अलग कर दिया जाता है, जैसे कांट या ब्लड जो भी निकलता है उसके अंदर उसे हम अलग कर देते हैं। उसके बाद आता है हमारा थर्ड प्रिजर्वेशन एंड स्टोरेज, परीक्षण तथा संग्रहण। अब परीक्षण हम कैसे करेंगे और उसको संग्रहित कैसे करेंगे। मृत मछलियों को ताज़ा स्थिति में लंबे समय तक रखने हेतु निम्न में से कोई एक तरीका अपनाया जाता है। तो इसको हम टू टाइप से सेफ रख सकते हैं। फर्स्ट है हमारा रिफ्रिजरेशन। प्रशीतन तथा उद्देश्य मछली को लगभग जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर संरक्षित करना है। मतलब जो रिफ्रिजरेशन होता है इसमें हम जीरो डिग्री ताप पर मछलियों को संरक्षित करते हैं तथा इस ताप पर लेग फेस कई दिनों तक बना रहता है। इस दौरान बैक्टीरिया का गुणन कम हो जाता है किंतु पूर्णतः रुकता नहीं। इस विधि द्वारा मछलियों को दो सप्ताह तक ताज़ा रखा जा सकता है। मतलब मछलियों में बैक्टीरिया नहीं लगते, जो लग जाते हैं उनका जो डिवीज़न होता है वो काफ़ी धीरे धीरे होता है, जिससे मांस को काफ़ी समय तक स्टोर किया जा सकता है। इस इसके बाद हम बात करेंगे Deep freezing की। इसमें क्या होता है, सेवन डिग्री सेंटीग्रेड तक ठंडा करने पर भी सूक्ष्म जीवों का गुणन बंद नहीं होता, किंतु यदि परीक्षण 80 डिग्री सेंटीग्रेड पर भी किया जाए तो मछली मांस सूक्ष्म जीवों से स्वतंत्र ही नहीं रहता, अपितु उनकी समष्टि भी धीरे धीरे कम होने लगती है। तो फ्रेंड्स, जो हमारे बैक्टीरियाज होते हैं उनमें लेग फेस जरूर आती है, बट ठंडा होने की वजह से वो लेग फेस चलती भी काफ़ी दिन है, बट ऐसा नहीं होता है जो हमारे बैक्टीरियाज होते हैं उनका डिवीज़न बंद हो जाए, उनका डिवीज़न चलता रहता है, धीरे धीरे चलता है। यहाँ पर वही कहा गया है, तो मछली मांस सूक्ष्म जीवों से स्वतंत्र ही नहीं रहता, अपितु इनकी समष्टि भी धीरे धीरे कम होने लगती है। हिमीकरण हेतु मछलियों को पकड़ने के बाद 30 मिनट के अंदर उनके छोटे छोटे टुकड़े किए जाते हैं। मतलब ठंडा रखने के लिए मछलियों को हम क्या करते हैं, मछली को पकड़ने के बाद तुरंत उसके छोटे छोटे टुकड़े कर देते हैं। आंतरिक अंगों को पूर्णतः हटाया जाता है तथा उन्हें बर्फ में दबा दिया जाता है। जो उसके वेस्ट पार्ट होते हैं या फिर अंदर की मछलियों का कांटा वाटा होता है उसको हम निकाल के उनके टुकड़ों को क्या करते हैं, बर्फ में दबा देते हैं। यह प्रक्रिया क्विक फ्रीजिंग कहलाती है। इस प्रक्रिया को हम कहते हैं क्विक फ्रीजिंग।
यदि बर्फ में दबाने की प्रक्रिया तीन से सत्ताईस घंटे में की जाती है तो यह प्रक्रिया स्लो फ्रीजिंग कहलाती है। हिमीकरण के पश्चात मछलियों को निकालने के बाद अतिशीघ्र प्रयोग में लाना चाहिए, अन्यथा गर्म होते ही बैक्टीरिया का गुणन तेजी से होने लगता है लगता है। भारत में यह विधि मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, कोचीन, कोडिकोवा, मैंगलोर आदि में अपनाई जाती है। अब इसके बाद ये हमारी हो गई प्रिजर्वेशन एंड स्टोरेज। अब हमने स्टोर कर लिया, उसके बाद हम क्या करेंगे, शुष्कीकरण करेंगे। शुष्कीकरण मतलब Drying, उसको सुखाना है हमें। शुष्कीकरण का तात्पर्य मछली के शरीर से नमी को पूर्णतः दूर कर देना होता है, जिससे बैक्टीरिया द्वारा अपघटन तथा एंजाइमेटिक ऑटोलाइसिस ना हो। जब नमी घटकर 10% रह जाती है तब मछलियां नष्ट नहीं होती। यदि उन्हें सूखे स्थान पर रखा जाए तो मछलियां निम्न प्रकार से सुखाया जा सकता है। हमने मछलियों को उसके वेस्ट पार्ट को निकाला, उसे बर्फ में रखा। अब उसके बाद हम क्या करते हैं, मछलियों को सुखाते हैं। जब हमें लंबे समय तक उन्हें सेफ रखना होता है तो मछलियों को हम सुखाते हैं। अब सुखाने के लिए कौन-कौन सी विधियां अपनाई जाती हैं? मछलियों को सुखाने के लिए निम्न विधियां अपनाई जाती हैं, जैसे नेचुरल। तो फ्रेंड्स फर्स्ट है हमारी नेचुरल Drying, यानी हम प्राकृतिक तरीके से मछलियों को कैसे सुखाते हैं। मछलियों को पकड़ने के बाद धोकर धूप में सुखाया जाता है, उन्हें भूमि पर फैला दिया जाता है तथा लटका दिया जाता है। इस विधि में अनेक हानियां हैं। यह बहुत धीरे-धीरे होती है तथा सड़ने के कारण इसमें हानि बहुत तेजी से होती है। तो फ्रेंड्स अगर हम नेचुरली तरीके से ज़मीन पर रखकर या फिर लटकाकर मछलियों को सुखाते हैं तो मछलियाँ इतनी जल्दी नहीं सूखती, तो इसमें बहुत सारी मछलियाँ क्या होती हैं, सड़ जाती हैं और इसमें हमें बहुत सारी हानि होती है। इस विधि को सूखे हवादार ऐसे वातावरण में अपनाना चाहिए जहाँ काफ़ी धूप आती हो, अर्थात यह स्थान उपलब्धता पर वातावरणीय कारकों पर निर्भर करता है। इसके कारण केवल पतली मछलियों को ही परिलक्षित किया जा सकता है, क्योंकि मोटी मछलियों में मांस अधिक होता है, गहराई तक सूखने में अधिक समय लगता है और, और गहरी मांसपेशियों में बैक्टीरिया द्वारा अपघटन होने लगता है। ऊपर से वो सूख जाती हैं, अंदर से क्या होता है, उनमें बैक्टीरिया का अपघटन होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये नेचुरल Drying है हमारी, ये केवल छोटी-छोटी और कम समय तक स्टोर करने वाली मछलियों पर अपनाई जाती है, बट इसमें हमें बहुत ज़्यादा लॉस होता है मछलियों का। इसमें मरी हुई मछलियों को साफ करके उनकी आंतें निकाल दी जाती है और मछलियों का सिर काटकर अलग कर दिया जाता है। अब स्पिनल कॉलम को हटाया जाता है, मछली को मशीनों द्वारा सुखाया जाता है। तो जो आर्टिफिशियल Drying होती है हमारी, उसमें हम मछली को मशीनों द्वारा सुखा देते हैं। इसके बाद आता है हमारा Salting यानी लवणन। नमक के उपचारित करने यानी Salting के दौरान साधारण नमक यानी सोडियम क्लोराइड के घोल में मछलियों को धोया जाता है। हम सोडियम क्लोराइड के वाटर में मछलियों को धोते हैं। सॉल्ट मरी हुई मछलियों को ऑस्मोसिस द्वारा निर्जलीकरण कर देता है तथा शरीर ऊतक तथा शरीर में ऊतक प्रवेश कर ऊतक द्रव के सांद्रण को संतृप्त तक पहुंचाता है। नमक का 25 से अधिक सांद्रण सूक्ष्म जीवों के गुणन को रोक देता है तथा अधिकांश सूक्ष्म जीव मर जाते हैं, किंतु कई सूक्ष्म जीव अप्रभावित रहते हैं तथा इससे मछलियां गुलाबी या धुंधली काली हो जाती हैं। तो फ्रेंड, इसके बाद आता है स्मोकिंग यानी ध्रुवण। नमक से उपचारित सूखी हुई मछलियों को कभी-कभी लकड़ी के धुएं के संपर्क में लाकर छोड़ दिया जाता है। मछलियों मछलियों को एक कोष्ठ में रखा जाता है जहां पाइपों के माध्यम से धुएं के दबाव के साथ भेजा जाता है। धुएं से मछलियों के मांस की नमी पूर्णतः समाप्त हो जाती है तथा उनका स्वाद बेहतर हो जाता है और मछली मांस को अधिक समय तक संरक्षित रखा जा सकता है। तो फ्रेंड्स, स्मोकिंग में यही होता है कि धुएं के द्वारा मछली के मांस को सुखाया जाता है, जिससे उनका टेस्ट बेहतर हो जाता है और मछलियों को एक लंबे टाइम तक संरक्षित रख सकते हैं। स्मोकिंग के बाद आता है हमारा कैनिंग यानी डिब्बी बंद। अब हमारे सारे परीक्षण हो गए, हमने सुखा दिया मछली को, अब हमें क्या करना है, उसे पैक करना है, डिब्बे में बंद करना। डिब्बी बंद का तात्पर्य मछलियों को टीन डिब्बों में रखकर लंबे समय तक परिरक्षित किया जाता है। इसका आशय समस्त सूक्ष्मजीवों को ऊष्मा देकर मार देना होता है तथा ये डिब्बे इस प्रकार के होते हैं जिसमें अन्य सूक्ष्मजीव प्रवेश ना करें। इन डिब्बों को क्या किया जाता है, इन डिब्बों में भर के मछलियों को उन्हें गर्म पानी में उबाला जाता है, जिससे सारे सूक्ष्मजीव मर जाते हैं और उन्हें एयर टाइट रखा जाता है, जिससे उसमें कोई भी बैक्टीरिया एंटर ना कर सके।